Hello everyone, Madras high court में रिटायर्ड ऑफिसर ने ये याचिका फाइल की थी, उसकी आज सुनवाई होनी थी जिसमें कोई रिजल्ट नहीं आया है और अगली जो डेट है आपकी 9 नवंबर बता दी गई है। तो देखते हैं 9 नवंबर को इसमें क्या होता है। दूसरा, बी वेंकट्स ने एक याचिका फाइल की थी इलाहाबाद हाई कोर्ट में, तो उस पर जो सुनवाई होगी आपकी 3 नवंबर को होगी। और 31 अक्टूबर को वर्कमैन यूनियन और IBA के बीच जो मुंबई में आपकी टॉक होनी है वो 10 बजे होगी। तो 11th Bipartite Settlement को लेकर जो आपका साइन होना है, तो चारों वर्कमैन यूनियन और IBA के बीच टॉक फिर से शुरू होगा। IBA ने चारों वर्कमैन यूनियन के सेक्रेटरी को पत्र लिखा है और उनको बुलाया है। तो IBA की जो IBA का कमेटी रूम है मुंबई में, वहाँ पे आपकी इसमें मीटिंग होगी, वहाँ पे इसमें टॉक होगी, होनी है। इसमें जो वर्कमैन यूनियन है वो स्पेशल अलाउंस की डिमांड कर रहा था आपका 20% और IBA सोलह दशमलव चार, सिक्सटीन पॉइंट फोर परसेंट के लिए तैयार था। ज्वाइंट नोट आप ऑफिसर का साइन होना था, Madras High Court की वजह से वो साइन नहीं हुआ है। 31 अक्टूबर को जो वर्कमैन यूनियन की जो इशू है अगर वो रिजॉल्व हो जाता है तो 31 अक्टूबर को आपका Bipartite Settlement साइन उस पर जो साइन हो सकता है। तो ये आपका Bipartite Settlement 31 अक्टूबर को हो सकता है। तो आपकी 3 डेट हैं जो आपकी आज सुनवाई होनी थी Madras High Court में, उसकी डेट आपकी बढ़ा दी है, 9 नवंबर को होगी। 3 नवंबर को देखना है कि जो बी वेंकट्स वाली याचिका फाइल की गई थी उस पर क्या रिजल्ट निकल के आता है, और 31 अक्टूबर को आपका वर्कमैन यूनियन और IBA के बीच टॉक होना है मुंबई में। तो इस वीडियो में इतना ही, जैसे ही कोई अपडेट होगी इन सबको लेकर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.